हेलो फ्रेंड्स, तो आज मैं आपके साथ में शेयर करूंगी gosht Ka Achar की रेसिपी, जिसे बनाएंगे हम ये साल और खाएंगे आने वाले 3 साल। बहुत ही चटाकेदार और टेस्टी अचार बनकर रेडी होता है। एक बार ज़रूर से ट्राई कीजिएगा।
तो ज़रूर से मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। तो सबसे पहले हम 1 केजी मटन लेंगे। मटन को जो है तो अच्छी तरह से हम वॉश कर लेंगे और इसका सारा पानी बढ़िया तरीके से निथार लेंगे। तो यहाँ पर हमने 1 केजी मटन को बढ़िया तरीके से वॉश कर लिया है। निथार कर इसके इस तरह से चपटे चपटे पीसेस ले लिए हैं। अब हम लेंगे 5 नींबू। तो हम आगे और भी नींबू लेंगे, लेकिन अभी 5 लेंगे। 1 केजी मटन लिया है तो 5 नींबू का जो है तो रस इसमें हम डाल देंगे। और जो और भी बहुत सारे नींबू लगेंगे मैं, लेकिन मैं आपको आगे बताती हूँ कब हमें नींबू यूज़ करना है। तो पांचों भी नींबू का जो रस है तो इसमें हम निचोड़ लेंगे या पहले ही निचोड़ कर रख देंगे, वो इस्तेमाल करेंगे। इसके अंदर जितने भी बीजे हैं वो निकाल लेंगे, वरना जो है तो हमारे रेसिपी का टेस्ट बिगड़ जाएगा। तो इस तरह से जो है तो सारे नींबुओं का हम इसे रस डाल देंगे और जो है तो इसके बीजे हम निकाल करके साइड में रख देंगे। अब इसमें डालेंगे हम थोड़ा सा नमक। नमक डालने के बाद में ना इन दोनों को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे ताकि जो नींबू और नमक जो है तो मटन में बढ़िया तरीके से मिक्स हो जाए। इसे 10 मिनट के लिए मैरिनेशन के लिए छोड़ेंगे। अब हम एकदम ऑथेंटिक रेसिपी बना रहे हैं तो ऑथेंटिक रेसिपी जो है ना तो आयरन की कढ़ाई में ये बनाई जाती है। इसके लिए हम एक लोहे की कढ़ाई लेंगे, इसे गैस पर रखेंगे। अगर आप नॉन स्टिक की कढ़ाई लेंगे, नॉन स्टिक की कढ़ाई ख़राब होने का डर होता है, इसलिए लोहे की या जर्मन की कढ़ाई लें जिसे हम घस कर और भी अच्छी कर सकते हैं। अब इसमें डालेंगे 150 ग्राम ऑयल। ऑयल को थोड़ा सा गर्म होने देंगे, उसमें डालेंगे मटन और जो उसका रस है यानी नींबू का रस, वो भी हम इसमें डाल देंगे। इसे अच्छी तरह से जो है तो हम मिक्स करेंगे पहले तो, ताकि जो है तो मटन में ऑयल बढ़िया तरीके से लग जाए। अब इसे ढक देंगे और मीडियम टू लो फ्लेम पर 15 मिनट के लिए छोड़ देंगे पकने के लिए। अब जब तक ये पकता है तब तक कि हम 10 नींबू लेंगे और दस, 10 नींबू को जो है तो एक कप में जो है तो इसका रस निकाल लेंगे, ताकि जो है तो हमें आगे रस एक साथ में निकालना ना पड़े। निकाले हुआ रहेगा तो एकदम फटाफट हम यूज़ कर सकते हैं। और इसके छिलके भी बहुत सारे यूज़ में आते हैं। तो नींबू का रस निकल चुका है, इसे छान लेंगे ताकि इसके बीजे निकल जाए। अब इसे भी साइड में रख देंगे। फिर से गैस ऑन करेंगे, गैस पर एक पैन रखेंगे। इसमें 1 टेबल स्पून ज़ीरा लेंगे, 1 टेबल स्पून धनिया लेंगे, 2 से 3 दालचीनी के टुकड़े लेंगे, 1 टीस्पून ब्लैक पेपर लेंगे यानी काली मिर्च, 8 से 10 जो है तो लौंग लेंगे। मीडियम टू लो फ्लेम पर इसे हल्की आंच पर रोस्ट करेंगे क्योंकि ये बहुत जल्दी जलने का डर होता है।
तो हल्की आंच पर हमें रोस्ट करना है और जो गैस का फ्लेम को बंद कर देना है, इसे ठंडा करने के लिए रखना है। अब यहाँ पर हम देखेंगे मटन में कितना मॉइस्चर आया है। तो देखिए हमने बिल्कुल भी मॉइस्चर नहीं डाला था, लेकिन मटन का ख़ुद का ये मॉइस्चर होता है। तो इसमें जो है तो बहुत ही अच्छी तरह से मटन गल जाता है, इसमें बिल्कुल भी हमें वाटर डालने की ज़रूरत नहीं होती। इसे फिर से स्लो फ्लेम पर रख देंगे। पहले मीडियम टू लो फ्लेम पर रखे थे, अब इसे स्लो फ्लेम पर पंद्रह मिनट के लिए रख देंगे। तो पंद्रह मिनट हो चुके तो फिर से पंद्रह मिनट रख देंगे। अब हमारा जो है तो मसाला ठंडा हो चुका है, इसे मिक्सी के जार में लेंगे, इसे दरदरा सा पीस लेंगे। अगर आपके पास छन्नी बत्ता हो तो छन्नी बत्ते में कूटा हुआ तो बहुत स्वाद लगता है। तो आप इसे मिक्सी में दरदरा सा कूट लेंगे और एक जो है तो इस तरह की कटोरी में निकाल लेंगे। हमारे पास में बड़े वाला छन्नी बत्ता नहीं था, हमने मिक्सी में कूटा। इसे साइड में रख देंगे। अब इसके कुछ बेसिक से मसाले हैं जो हमें लेना है, जैसे टू टेबल स्पून जो है तो राई दाल लेंगे पीले वाली, जिसमें छिलका नहीं है। ये हमारा लेमन जूस हमने निकाल के रखा है, जो मसाला बनाया है वो रखा है। यहाँ पर ड्राई जो है तो मीठे नीम के पत्ते हमें लेना है, पंद्रह से बीस जो है तो लहसुन की कलियाँ लेना है। अब हमने गीले मीठे नीम के पत्ते इसलिए नहीं लिए, यानी फ्रेश इसलिए नहीं लिए कि हमें इसे अगर ज़्यादा दिन स्टोर करना है तो हम सूखा हुआ लेंगे, और जबकि जब इंजॉय करना है तो हम जो है तो फ्रेश भी ले सकते हैं, लेकिन अभी हमारे पास फ्रेश अवेलेबल नहीं थे, क्योंकि वन के जी के जो ये रेसिपी है तो ये तो जब के जब ही ख़त्म हो जाती, लेकिन अगर आपको स्टोर करना हो तो आप ड्राई वाला इस्तेमाल करें। अब हमने देखा तो यहाँ पर जो है तो पंद्रह मिनट के बाद में सारा मॉइस्चर जो है तो सूख चुका था, थोड़ा सा ऑयल रह चुका था। फिर से पंद्रह मिनट स्लो फ्लेम पर हम छोड़ देंगे। तो देखिए पंद्रह मिनट हो चुके थे और ये जो पीसेस है ये हल्के गोल्डन ब्राउन हो चुके थे। इतने ब्राउन होने तक के जो है तो हमें इसे ऑयल में फ्राई करना है। इसका सारे मॉइस्चर में ये अच्छे तरीके से पक चुका है, यानी गल चुका है। फिर हमने इसे बढ़िया तरीके से फ्राई कर लिया। अब अब इसमें ड्राई कड़ी पत्ता डालेंगे, जो हमने मसाला बना कर रखा है पूरा डालेंगे। वन टेबल स्पून जो है तो लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, हाफ टी स्पून जो है तो हल्दी पाउडर डालेंगे। इसमें डालेंगे राई दाल टू टेबल स्पून बिना छिलके की, और फिर जो है तो लहसुन डालेंगे इसमें, जो गार्लिक जिसे कहते हैं। अगर राई हम घर में जैसे मस्टर्ड लेंगे और इसे पीस कर इस्तेमाल करेंगे ना तो ये जो रेसिपी हमारी ब्लैक हो जाएंगी, क्योंकि वो छिलके वाली होती है ना, इसलिए आप मेक श्योर बिना छिलके वाली राई दाल ही इस्तेमाल करें। अब इसे दो से तीन मिनट पकने देंगे, मसाला अच्छे तरीके से पक जाए। फिर इसमें हमने दस लेमन का जूस निकाल के रखा है वो डालेंगे। तो आप वन के जी का मेजरमेंट याद रखिएगा, पूरा वन के जी का मेजरमेंट है। अगर आप हाफ के जी बना रहे हैं ना, सारे मसाले और लेमन इसे हाफ करना है। हमने पंद्रह लेमन इसमें यूज़ किया है, तो आप सात से आठ हाफ के जी में लेमन यूज़ कीजिए। ये वन के जी है तो हमने पंद्रह लेमन यूज़ किए। इस टाइम पे नमक चख लेंगे और फिर इसमें नमक डालेंगे, क्योंकि इसमें जो है तो लेमन काफ़ी हमने यूज़ किया। तो अब जब के जब हम बनाएंगे तो जब के जब हम खाएंगे ना तो ये बहुत खट्टा लगेगा, लेकिन जैसे जैसे हम इसे स्टोर करने के लिए रखेंगे, दो से तीन दिन हो जाएंगे ना, तो जितना भी पीसेस है पूरा लेमन को अब्जॉर्ब कर लेंगे और एकदम बढ़िया चटपटा बनेगा, तो ज़्यादा खट्टा नहीं लगेगा और एकदम मैच्योर हो जाएगा इसमें लेमन। तो हमारी रेसिपी रेडी है। तो हमने ये gosht Ka Achar बना के रेडी किया है।
तो अब इसे एक सर्विंग डिश लेंगे, सर्व करेंगे। तो देखिएगा इस कितना देखने में मज़ेदार लग रहा है। इसे जो है तो हमें आ, मैं आपको एक पीस तोड़कर बताऊंगी कितना ज़्यादा ये गल चुका है। अब इसे स्टोर करना है तो इसे अगर हमें बहुत दिनों के लिए स्टोर करना है तो एक एयर टाइट कंटेनर लें और इसे फ्रीज़र में एक दिन रखें और फिर बाद में फ्रीज़ में निकालें। तो I hope guys आपको ये रेसिपी पसंद आई हो। अगर आपको ये रेसिपी पसंद है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। साइड में जो बेल बटन आता है उस कॉल पर क्लिक कर दीजिए। अल्लाह हाफिज़ एंड टेक केयर।